Hello friends, welcome to Rojgar Darpan. चार पांच दिन पहले हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद में। तो अब टीचिंग पोजीशन के लिए भी वैकेंसी आ चुकी है। बेसिकली ये assistant professor, professor, associate professor और लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए निकली हुई है। अगर आप लोगों ने नॉन टीचिंग पोजीशन की वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाके वो वीडियो देख लें, क्योंकि वो भी आपके काम का है। और ये टीचिंग वाला पोस्ट जो है इसमें हम लोग डिटेल्स में देखते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं हम लोग ऑफिशियल साइट में आ चुके हैं, ये Allahabad University का, जो कि एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। मतलब कि ये ministry of human resource and development द्वारा कंट्रोल होती है, ना कि स्टेट द्वारा कंट्रोल होती है। तो ये आप सीधा सीधी समझ सकते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आती है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे करियर वाला सेक्शन में आप जाइएगा तो आपको कुछ notification नजर आएंगे, इस तरह से देख सकते हैं। तो ये देखिए वेरियस नॉन टीचिंग पोजीशन जो कि चार पांच दिन पहले आया हुआ था, ये अभी का एडवर्टाइजमेंट जिसको हम लोग एनालाइज करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर, असिस्टेंट लाइब्रेरियन, ये सारे की वैकेंसी आ रही, आई हुई है। तो व्यू डिटेल्स में जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपको ये सारा डिटेल्स मिल जाएगा। देख सकते हैं advertisement for various teaching positions in the university. ये देखिए चार एडवर्टाइजमेंट आपको दिया हुआ है, प्रोफेसर की, एसोसिएट प्रोफेसर की, असिस्टेंट प्रोफेसर की और असिस्टेंट लाइब्रेरियन की। तो चलिए इन चारों एडवर्टाइजमेंट को हम लोग डिटेल्स में एनालाइज करते हैं। सबसे पहले हम लोग असिस्टेंट प्रोफेसर की देखते हैं। तो देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर की बात करें तो फॉर्म भरने की तारीख 28/9 यानी कि शुरू हो चुकी है और साथ ही साथ इसका जो है 27/10 तक चलेगा, यानी कि एक महीने का समय दिया गया है। और इसमें रिटन एग्जाम होने के चांसेस कम है, जनरली इंटरव्यू के लिए आपको डायरेक्ट कॉल किया जाएगा, वो आपके क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है। फॉर्म भरने की बात करें तो जनरल वालों को पंद्रह सौ पचास, एस सी एस टी वालों को छः सौ पचास, पी डब्ल्यू डी वालों को पचास रुपया लग रहा है। वैकेंसीज ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, किस किस फील्ड के लिए है। आप जिस फील्ड में लाई करते हैं उसी फील्ड में अप्लाई कीजिएगा, वरना फॉर्म आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आप देख सकते हैं ancient history, culture and archaeology, anthropology, Arabic and Persian, behaviour and cognitive science. Basically जितने भी फील्ड होते हैं सभी फील्ड में कुछ ना कुछ वैकेंसीज आई हुई है। देखिए physics, chemistry, biology, commerce, computing, economics, देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, इंग्लिश पे भी है, इन्वायरमेंटल पे भी आपको नजर आ जाएगा, ज्योग्राफी वगैरह, जितने भी, जितने भी बेसिक जो भी आपके लैंग्वेज है या फिर बेसिक सब्जेक्ट है, history, civics, geography, physics, chemistry, biology, ये सारे क्या आए हुए, लॉ के, मैथमेटिक्स के, medieval history, modern, modern history. तो इसमें कि अब मान लीजिए मेडिवल एंड मॉडर्न हिस्ट्री है, इसमें अगर आप बैचलर्स आपका हिस्ट्री में है और मास्टर्स आपका हिस्ट्री में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई एक्सपीरियंस है, रिसर्च पेपर पब्लिश किए हैं तो वो आपको एडेड एडवांटेज मिल जाएगा।
तो देख सकते हैं इस तरह से बहुत सारे पोस्ट निकले हुए। संस्कृत की बात करें तो टोटल जो वैकेंसी है वो साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा है। लैंग्वेज की अभी अलग अलग लैंग्वेज की, उर्दू की, संस्कृत की, ये सारे की वैकेंसी आई हुई है। फिजिकल एजुकेशन से लेकर पॉलिटिकल साइंस सभी की वैकेंसी है। तो ये देख सकते हैं बेसिकली आप पूरा वैकेंसी देख लीजिए, जिस फील्ड में लाई करते हैं उसको अप्लाई कीजिए। क्वालिफिकेशन की बात करें इसमें तो क्वालिफिकेशन बेसिकली आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए, उसके बाद आपका मास्टर्स होना चाहिए, साथ ही साथ नेट या सेट क्वालिफाई होना चाहिए, पीएचडी अगर है तो अच्छा है। उसके बाद ये सारा का एक स्क्रीनिंग कमेटी सेटअप किया जाएगा। स्क्रीनिंग कमेटी ये तय करेगी कि किस किस बेसिस पे आपको इस इंटरव्यू के लिए बुलाया जाए। बात करें एसोसिएट प्रोफेसर की तो सेम है, इसकी सैलरी थोड़ी ज़्यादा रहेगी। फॉर्म भरने की बात करें तो डेट वही दिया है और फीस भी वही है। इसमें भी ब्रांच की बात करें तो देख सकते हैं सारे ब्रांचेस लगभग लगभग सेम है और इसमें भी कुछ वैकेंसीज आए हुए अच्छी खासी। तो अगर आप इस फील्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको पीएचडी भी मांगा गया है, साथ ही साथ इसमें आपको अगर एक्सपीरियंस है तो भी आपको बेनिफिट दिया जाएगा। रिसर्च पेपर पब्लिश किए हैं उसमें बेनिफिट दिया जाएगा। ये सारे चीज कंसिडरेशन में लिया जाएगा। उसके बाद यूनिवर्स यूनिवर्सिटी आपको कॉल करेगी इंटरव्यू के लिए। यहाँ देखिए प्रोफेसर के लिए है तो प्रोफेसर वाले में भी आपका वही क्राइटेरिया है, बैचलर के साथ मास्टर्स, साथ ही साथ आपका पीएचडी होना चाहिए और उसमें अगर नेट सेट है तो वो सब आपका अलग बेनिफिट होगा और सभी के बेसिस पे एक क्राइटेरिया बनाया जाएगा और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ब्रांचेस है, क्योंकि प्रोफेसर का पोस्ट है तो थोड़ा पोस्ट आपको यहाँ पे कम नजर आएगा हर ब्रांचेस में। अब बाकी असिस्टेंट प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर में आपके पोस्ट जो है वो ज़्यादा थे। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। बात करें असिस्टेंट लाइब्रेरियन की तो आप देख सकते हैं लाइब्रेरियन की भी वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर भी आपका फॉर्म भरने का तारीख वगैरह सब कुछ सेम है। फीस भरने का थोड़ा सा यहाँ पे कम रखा गया है। अनरिजर्व्ड वालों के लिए हज़ार पचास रुपया रखा गया है, एस सी एस टी वालों के लिए साढ़े चार सौ और वुमेन और पी डब्ल्यू डी को पचास रुपया रखा गया है। ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए असिस्टेंट लाइब्रेरियन का पोस्ट है, यहाँ पे टोटल चार पोस्ट निकला हुआ है। इसके लिए आपको सूटेबल क्वालिफिकेशन होना चाहिए। ये क्वालिफिकेशन का डिटेल्स जो है वह दोस्तों काफ़ी लंबा चौड़ा डिटेल्स डाला गया है। ये पूरा एडवर्टाइजमेंट्स के नीचे में जाइए आप और जाके देखिए कि क्या एडवर्टाइजमेंट में क्वालिफिकेशन मांगा गया है। अब आपको बेसिकली एडवर्टाइजमेंट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो साइट है ऑफिशियल साइट, यहाँ पे आके जैसे ही क्लिक कीजिएगा ये सारा आपका ये एडवर्टाइजमेंट खुल जाएगा और डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको सारा डिटेल्स समझ में आ गया होगा कि क्या करना और क्या नहीं, क्योंकि फॉर्म भरने का तारीख शुरू हो चुका है, इसमें अप्लाई ज़रूर करें। और सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें आपका क्वालिफिकेशन वाला डिटेल्स अच्छे से देख लें। क्वालिफिकेशन बहुत लंबा चौड़ा मेंशन किया गया है कि आपका ग्रेजुएट होना चाहिए, मास्टर्स होना चाहिए या फिर नेट होना चाहिए, सेट होना चाहिए। साथ ही साथ आप पीएचडी किस किस पोस्ट में मांगा गया है, आपका रिसर्च पेपर अगर है तो उसमें कितना नंबर आपको दिया जाएगा, ये सारे क्राइटेरिया दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल आपको 80% मार्क्स है ग्रेजुएशन में तो उसका अलग मार्क्स है, या फिर 70% मार्क्स है तो उसका अलग मार्क्स है।
इस तरह से पूरा कैटेगोर कैटेगराइज कर दिया गया है। परसेंटेज बेसिस पे आपका मार्क्स बेसिस पे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। साथ ही साथ अगर आपका एक्सपीरियंस है, टीचिंग एक्सपीरियंस है, तो वो भी काउंट किया जाएगा और उसके बेसिस पे एक स्क्रीनिंग कमेटी सेटअप किया जाएगा और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। किसी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट करें और ये वीडियो शेयर कर दे दोस्तों को तक, ताकि पता चल पाए कि ये टीचिंग वाला वैकेंसी Allahabad University में आई हुई है। अगर इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हर जॉब नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।